हेलो बच्चों, आज हम लेसन नंबर फिफ्टीन Rubaiyat जिसको अमजद हैदराबादी ने लिखा है, उसमें सबसे पहले हम सोचिए बोलिए पढ़ेंगे। सोचिए बोलिए, देखिए यहाँ पे सोचिए बोलिए, है ना। नेक बनो नेकी फैलाओ, सच बोलो सच कहलाओ, सच की सबको तरगीब दिलाओ, जब औरों को राह बतलाओ, खुद रास्ते पर तुम आ जाओ। समझ में आ रहा? कौम को अच्छे कौम को अच्छे काम दिखाओ, नेक बनो नेकी फैलाओ। है जिस घर में एक भी अच्छा, वहाँ न वहाँ न रहेगा नाम बुरे का। तुम भी चलन दिखलाओ कुछ ऐसा, जिससे हो सारे जग में उजाला। कौम को अच्छे काम दिखाओ, नेक बनो नेकी फैलाओ। बच्चों हम ये रुबाई पढ़े हैं। अब इस नीचे इसके सवालात दिए गए हैं। इस रुबाई को देखकर हम क्या करेंगे, ये सवालात के जवाब पढ़ेंगे। ऊपर दी गई नज़म में किस बात की तरगीब दी गई है? क्या करा है फर्स्ट सवाल में, क्वेश्चन में? ऊपर दी गई नज़म में किस बात की तरगीब दी गई है? तो क्या आना बच्चों आंसर देखो, सच बोलने की तरगीब दी जा रही है ना, नेक काम करने की तरगीब दी जा रही है ना नज़म में। तो ऊपर दी गई, कैसा लिखेंगे जवाब देखो आंसर, ऊपर दी गई नज़म में सच बोलने, नेक काम करने और नेकी के फैलाने की तरगीब दी गई है। समझ में आ रहा बच्चों? सेकंड देखिए, नज़म की कौन कौन सी किस्में हैं। नज़म की चार किस्में हैं बच्चों, पाबंद नज़म, नज़म मुअर्रा, आज़ाद नज़म, नसरी नज़म। समझ में आ रहा? थर्ड वन, चार मिसरे वाली नज़म को क्या कहते हैं बच्चों? चार मिसरे वाली नज़म को रुबाई कहते हैं। अभी हम पढ़े ना चार मिसरे वाली नज़म, उसको रुबाई कहते हैं। अभी हम देखो मरकज़ी ख्याल पढ़ेंगे। अमजद हैदराबादी अपनी पहली रुबाई के ज़रिए इस बात की तरगीब देते हैं कि ये दुनिया इंसान के लिए एक मुसाफिर खाना है और वो यहाँ चंद दिन का मेहमान है। समझ में आ रहा बच्चों, दुनिया क्या है हमारे लिए एक मुसाफिर खाना है या चंद दिन के हम मेहमान हैं। इसी तरह अपनी दूसरी रुबाई में अमजद हैदराबादी ने इस बात की जानिब इशारा किया है कि जिस तरह बीज से दरख्त बनने के लिए वक्त दरकार होता है, इंसान के तमाम काम अपने वक्त मुकर्ररा पर मुकम्मल होते हैं। सब्र से काम लेने की ज़रूरत है। समझ में आ रहा बच्चों? ये मरकज़ी ख्याल हुआ। अब हम आ, क्या आज का सबक यहाँ तक ही पढ़ेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्लास में हम दो भी रुबाई पढ़ेंगे। आपको आप अच्छे से ही इस रुबाई को पढ़कर ये जो सवालात दिए गए हैं उसके आंसर जो मैं बोली हूँ उसको अच्छे से पढ़िए।